प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के सबसे ताकत्वर देशों के प्रतिनिधियों के साथ मुलागात की और अलग-अलग मुद्दों पे चर्चा भी की लेकिन आज नरेंद्र मोदी UAE यानि संयुक्त अरब अमिरात के लिए रवाना हो गए हैं उनका ये छूटा सा दौरा कई माईनों में खास है कैसे देखे हमारी ये खास रिपोर्ट पे खास है पहला तो पीम मोदी संयुक्त अरब अमिरात के पूर राश्ट्रपती और अबुधाबी शाशक शेक खलीफा बिन जायत अलनाहयान के निधन पर व्यक्तिकत शद्धान जली देंगे बता दें कि UAE के पूर राश्ट्रपती और अबुधाबी के शाशक रहे शेक खलीफा बिन जायत अलनाहयान का निधन तेर मई को हुआ था हाल ही में चले पैगंबर मुहम्मद विवात के कारण खाडी के देशों के साथ आई हलकी सी दूरी को पाटने के लिए भी ये दौरा एहम है UAE के साथ भारत के व्यापारिक संबंध हैं UAE के साथ भारत के क्रूड ओयल से लेकर भारत में आने वाले विदेशी धन और एक्सपोर्ट के मामले में भी काफी एहम रिष्टे हैं आपको बता दें देश का साथ फीजदी क्रूड ओयल खाडी के देशों से आता है इसमें UAE से नौ फीजदी तेल आता है जबकि इराग से 22 और साउदी अरब से 19 फीजदी तेल आता है विदेश से आने वाले पैसों की बात करें तो भारत में विदेश से आने वाला करीब आधा पैसा पांच खाडी के देशों से ही आ रहा है वहीं इन खाडी के देशों में भारत में 26.9 फीजदी पैसा UAE से आता है इसके बाद 11.6 फीजदी पैसा साउदी अरब, 6.5 फीजदी पैसा खतर और 3 फीजदी पैसा उमान से आ रहा है ये पैसा हमारे विदेशी मुद्रा कोश को बढ़ाता है जो हमारे आयात के लिए बहुत जरूरी है UAE के साथ ना केवल हमारे आर्थिक रिष्टे हैं बलकि इससे कहीं ज्यादा हमारे उनके साथ सामाजिक रिष्टे हैं क्यूंकि भारत के कई नागरिक वहां रह रहे हैं कहा जाता है कि UAE में हर तीसरा वेक्थी भारतीय है वह प्रधानमंत्री मोधी संयुक्तरव अमिराथ पहुँच चुके हैं और उनका ये छोटा सा दौरा क्या इस बीच आई दूरी को पाट पाएगा क्या नरेंद्र मोधी का ये मास्टर स्टो काम कर पाएगा या नहीं क्या थाएगा नहीं